हर घर तिरंगा अभ्यान की तहत सिरोंच में भाव्य तिरंगा यात्वा निकाली गई जिसमें सिरोंच के कई स्कूलों के चात्र चात्रा भी शामिल हुए साथी सेक्डों बच्चे हातों में तिरंगा लेकर भारत माता की जय के नावे लगाते हुए चल रहे थे मुख्य रूप से 100 फिट लंबा तिरंगा आकर्शन का केंद रहा तिरंगा यात्वा में प्रशासनी कदिकावी भी शामिल हुए तिरंगा यात्वा सियम राइज स्कूल से शुरू होकर मुख्य बाजार सराफ़ बाजार चान्दी चौप कोड केट होते हुए मंडी प्रांगन पहुची जहां यात्वा का समापन किया गया वहीं बच्चों को अलपाहार वित्वित किया गया सिरोंज से अक्षे कुमार अहिरवार की रिपोर्ट और इस आत्रहका उयोजन किया गया था नगरपाली का शेत्रांतरगत से शिंव स्कूल स्यात्रहका आयोजन प्रारंभ हुआ मुझे बताने में बहुत हर्ष उक्या की सबसे ज्याथ पारिसिपेशन वाकीशन इस से भागीता वाली सबसे लंभी तिरंग यात्रा आज बहुत जोश जुनून के साथ सिरौझ में निकाली गई है। जिसमें हमने विशेश तोर पर 11 और 12 के स्कूल के चात्र चात्राओं को आमंत्रित किया था। उससे छोटे बच्चों को आमंत्रित नहीं के था, साथ ही साथ महिला बाल विकाज की हमारी टीम इस यात्रा में बहुत बर्शड कर शामिल हुई, स्कूल शिक्षा विभाग के सभी शिक्षा किसमें शामिल हुए और इसके अलावा सभी डिपार्टमेंट्स ने यहां पर भागिता दी है, साथ ही साथ बहुत हर्श का विशह है कि हमारे जन प्रतिनीदी गंड भी पार्षद गंड अध्यक्ष जी सभी इस यात्रा में शामिल रहे हैं और जो इन्होंने लीड लेकर यहां पर कुछ विवस्थाएं भी की हैं, साथ ही साथ शहर के लोगों को जोश से भरने का काम किया है